प्रीए दोस्तो न्यू डायट सिस्टम यानि NDS में मैं सभी सादक मित्रों को दूद और दूस्य बने उत्पादन जैसे के चाय, कौफी, दही, चास, मकन, चीज, पनीर, आइसक्रीम, मावा की मिठाई, श्रिखन, मिल्क सेख, इत्यादी का उप्योग करने से मना करता हूं औ पर इससे अच्छे, जल्दी और त्वरित परिणाम मिलने सुरू हो जाते हैं, यह मेरा और अन्या बहुत सादकों का अनुबह है, दूद और अन्या डेरी प्रोडक्स खाने के मैनों से बाहर करने की क्या वज़य है, उसके लिए में आप सभी के लिए अलग वीडियो दू कर नेचर हमारी मां कुद्रत से सूद और नुट्रिसटन से बरात ताजा दूद यानि coconut milk नारियल का दूद और उसमें कुद्रत का दूसरा करिस्मा चिकु को मिक्स करके, coconut, चिकु, healthy स्मुदी कैसे बनाई जाए उसका live demonstration दूँगा, और साथ में आजके इस वीडियो के है दोस्तों हम लोग जैसे आपने वीडियो में देखा तीन नारियल थे उसमें से इतना coconut निकला हुआ है हम नारियल को फोड़के यह coconut और उसका coconut water दोनों लेते हैं और एक ग्लास पानी साथ में रखते हैं यह बढ़िया नारियल से उपयोग से बहुत अच्छा दूद बनेगा वह प्रैक्टिकली देखना इससे चार से पांच ग्लास दूद निकलेगा अपने लिए हम coconut milk बनाने के लिए slow juicer यूज नहीं करते लेकिन जो अपना normal mixer आता है वो यूज करते हैं निकाले हुए coconut से cutting करके इतने टुकड़े बना देते हैं ताकि milk मिल्क मिनाने में काफी आसानी रहता है दोस्तों यह coconut के टुकड़े हैं उसमें coconut milk और यह पानी मिला के हम लोग sourcing करते हैं और बाद में उसको filter करते हैं फिल्टर करने से आपको आराम से चार से पांच ग्लास दूद मिल जाएगा दोस्तों यह एक चिकू जिसको coconut का मिल्क बनाके यह चिकू मिक्स करके हम साथ में चिकू की स्मुदी बनाएंगे दोस्तों आप चाहो तो coconut का मिल्क अकेले बें इस्तमाल कर सकते हो ऐसे दूद की तरह और अगर चाहो तो उस coconut मिल्क से चाहस भी बना सकते हो वह भी बहुत बढ़िया बनती है उसमें एक लिम्बू निचोड़के दोस्तों अभी हम सुरू करेंगे अपना coconut चिकू स्मुदी यह हम इवनिंग में उपयोग करते है यह जो coconut चिकू स्मुदी है वह हमारा इवनिंग का ब्रेकफार्श रहता है अगर हम को साम को अगर भूक लगती है तो यह हम इस्तमाल करते हैं मेरी वाइब निमीशा आपको इसका प्रैक्टिकल डेमो बता रही है मिक्सर के जार में कटे हुए तीन कोकोनेट के काटे हुए टुकडे कोकोनेट में निकला हुआ पानी और एक ग्लास एक्स्ट्रा पानी मिला के हम इसको मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करते हैं दोस्तों अच्छी कंबनी का अगर स्लो जूसर हो जैसे कुविंग्स या यूरोम या पैनास्वनिक तो आप वो स्लो जूसर में डायरेक्ट भी कोकोनेट का मिल्क निकाल सकते हो मेरे पास जो स्लो जूसर प्रेम son's का वो इसके लिए इतना कैपेबल नहीं है और मिक्सर में ये जो कोकोनेट का मिल्क निकालने जाते है तो फस जाता है इसलिए हम अनुबह से नॉर्मल मिक्सर ग्रैंडर का यूप योग करते हैं और एक coconut milk बनाते हैं दोको इसको दो या तीन स्टॉक में मिलाना पड़ता है कोकोनट डालने के बाद थोड़ा पानी भी मिलाते हैं और बाद में दो-तीन बार ग्रैंड करके उसको फिल्टर कर लेते हैं आपके सामने ही लाइव डेमोस्ट्रेशन में फिल्टर होगा तो आपको आइडिया आ जाएगा कि वह यह फिल्टर होके कितना बढ़िया दूद मिलता है दोस्तों कोकोनट मिल्क यूज करने की वज़ा यह है कि हमको कुद्रत से जुड़ना है दोस्तों यह पुरी पृत् इसा बोलती है कि जो मा अपने बच्चे के लिए दूद बनाती है वही उसके लिए सर्वत्तम है हमारा सैंस भी मानता है कि जब बच्चा पैदा हो तो उसको उसकी मा का ही दूद पिलाना चाहिए और किसी मा का दूद नहीं पिलाना चाहिए लेकिन आज के विग्णान ने स उससे ज़्यादा नसा है दूद के उत्पादनों का जैसे चाय, कॉफी, मक्षन, चीज, पनीर, उस दूद के मावे से बनी मिठाईया, काजु कतली, अंगुर, रबडी, स्रिखन, तरह तरह के आइसक्रीम, यह सब दिखावा है, शरीर के लिए इसकी कोई जरुवत नहीं है दोस्तों, शरीर को चाहिए, यह नूट्रीशन से बरा नारियल दूद, और भी बहुत सारे दूद बन सकते हैं, अगर आप थोड़ी महिनत करो तो, दोस्तों, बंबे की एक डॉक्टर है, डॉक्टर रुपासा, सरकल ओफ हेल्ट की एक और्गेनाइजर से, इसकी उसमें उन्होंने तरह तरह के प्रोड़क्ट से, आप पिनट से, सोया बीन से, कोकोनट से, अलग-अलग तरीके से आप दूद बना सकती हो, बताया हुआ है, उसका इस्तमाल करके आप बहुत ही बढ़िया दूद, रोज के रोज बना सकती हो, तुरा टाइम देना पड़े करना सकती है, दोस्तो, मैं ये दूच से जुड़ा क्यूं, मैं ये दूच से जुड़ा क्यूं, दोस्तो, तो इसका reason है मेरा बच्चा, दोस्तो, मेरा बच्चा प्रियांसू व्यास उसको ड़ाइव साल की उमर में,ifiques Osteogenesis Imperfecta Detect हुआ Osteogenesis Imperfecta आप Google पे सर्च करो एक बहुत ही खतरनाग होगे उसके जो Bones थे वो पोरस हो गए मतलब उनके जो Bones रहते वो अंदर से खोकले हो गए और उसको डाई साल से साड़े चार की साल की उमर में मतलब देड़ साल की उमर में 6 मेजर फ्रेक्चर हुए उसकी टिब्यूला, उसकी फैमूर, सब तूट गए हमने उसको स्कूल में भी एक साल डिले रखा डॉक्टर से जानकार ये मिली कि उसमें केलसियम कम है उसको मेक्जीमम दूद पिलाई है हम उसको दूद पिलाते रहे, दूद पिलाते रहे, दूद पिलाते रहे लेकिन वो दूद से उसका रोग ठीक नहीं हुआ, रोग बढ़ गया तब ही हमारे जानकारी में Google में बहुत सारी किताबी आई जिसमें ऐसा मालूम पड़ा कि ज्यादा दूद पीने से हाड के अंदर से जो बॉन्स रहते है वो पोरस हो जाते है और उसको यह उल्टा रोग बढ़ता है तो हमने उसका उपाय किया दूद बंद कर दिया और उसकी जगह पे उसको प्राने जन्य दूद की जगह पे उसको यह नारियल का दूद पिनर्स का दूद केस्यू मिल्क सोयावीन मिल्क ऐसा मिल्क चालू करवाया और बच्चा मेरा मज़े से पीने लगा स्मुधी इसमें चिक्कु डाल सकते हो आप इसमें ड्राइफूट € 一 को ड्ल सकते हो इतना बढ़िया स्मूधी आपके सामने बन रह किया और यह पूरा जो यह तपेली है श्टेलने श्टेल का पूरा तपेली भर गया सिर्फ नारियल डालो पानी डालो कोकोनेट का वटर डालो दो तिन बार क्रस कर लो यह फिल्टर में से फिल्टर करके दबा दो आपके सामने यह coconut milk त्याइर हो जायेगा दोस्तों, ये coconut milk सेab छास भी बना सकते हो ये coconut milk में दो चार प्रकार के fruits dar के fruits dar भी बना सकते हो, ये coconut milk आप ऐसे भी पी सकते हो, बहुत ही बड़ीzona स्वाध रहता है इसका, बहुत ही बड़ी zone स्वाद रहता है और दो लिम्बू निचोड़के इसकी चास भी बना सकते हो अगर आपने न्यू डायर सिस्टम की चवान साब की कोई सिबीर भरी होगी तो आपको मालूम होगा कि फूर्स लाड कितना बढ़िया लगता है यह जो सापके सामने दिख रहा है वो कोकोनट से न नहीं करना है और साथ में स्मूधी बना के पीना है कुद्रती स्वीटनेस के लिए दोस्तों इसमें कोई खांड सुगर डालने की जरूवत नहीं है चिकु खुद्रती तरीके से स्वीट आते है उसको इसमें मिला के बहुत बढ़िया स्वात लगता है अगर चाहो तो आप एका दो चमची हनी डाल सकते हो इसके अंदर जादा स्वीटनेस अगर चाहिए तो बाकि मैं तो बोलता हूँ इसका भी जरूवत नहीं है यह चोटे जार में हम चिकु की स्मूधी बनाते हैं मेरी वाइफ निमी सा आपके सामने इसका डेमो दे रही है तक कि आपको पूरा नहीं उर्जा देगा शरीर में एक नहीं ताजगी देगा एक सक्ति का एसास देगा जिसको क्रेविंग की समस्या आती है वो एक ग्लास स्मूधी पहन के यह पी के उसको कोई भी समस्या अंदर से निकल जाएगी मतलब ऐसना अच्छा लगेगा कि आप बिलिव नहीं कर पा तो हमारा सामका जो टाइम रहता है वो एकदम अच्छा जाता है और डिनर की जो हमको लालसा रहती है वो भी थोड़ी कम हो जाती है और सामके जो डिनर में जो हम दबा दबा के खाते हैं वो भी हम नहीं खाएंगे और बहुत ही बढ़िये तरीके से इसका आपको nutricence value मिले स्टैमिना मिलेगा और बच्चों के लिए तो बहुत ही बढ़िया है मेरा बच्चा इसका डेली डिमांड करता है और रोज पीता है हम लोग उसके लिए special दो या तीन नारियल लाते हैं उसको ऐसे तोड़के रेडी करते हैं दूद्र और हमेशा उसको इसमुदी पिलाते ह दोस्तों देखो आपके सामने स्मुदी तैयार हो गया फाइनल जो चीकु का पल्प निकाला था वो भी इसमें डाल दिया है पूरी जो तपे लिए वो स्मुदी के और नारियल के दूसरे बर गई है आपके सामने ये घड़ा और एकदम हेल्दी नूट्रिसेंसे बुरा ज मिल काता है आज अगर आप डबली एचो का रिपोर्ट पढ़ोगे तो बताते हैं कि भारत में 60-70% दूद बना वटी है पाइरेटेड है अन्यत दूदों से मिस्क जिया हुआ है पावडर डाला हुआ है पेस्टिसाइड डाला हुआ है तरह तरह के सेंपू डाले हुए पताते हैं आपको कि यह दूद बहुत जमाने में पाइरेटेड है मतला बहुत ही मिला वटी है तो इसका इस्तामाल अगर हम को बंद करना है तो इसका रिप्लेश्मेट में सबसे बेश चीच यह कोकोनेट और चिको की स्मूदी है या कोकोनेट मिलके या पिनस मिलके ज़ Gar बातों ही बातों में आपके सामने ये चार ग्लास, हिल्दी चार ग्लास, कोकोनेट मिलक के तयार हो गए, देखिए दोस्तों, अभी भी थोड़ा कोकोनेट चिकु की स्मूदी बची हुई है, पांचवा ग्लास भी हम आराम से पी सकते हैं इसके अंदर, और हम लोग हमेशा इ इनिट परिवार की तरह हम इसको आनन लेते हैं, दोस्तों कोई भी चीज, अगर मेरा अगर आप न्यूड़ाइट सिस्टम का गोल्डन डूर्स का लेक्चर अगर आपने देखा हो तो मैंने बोला है, कोई भी चीज, परिवार के साथ ही करने का मज़ा आता है, अगर आप सिस्टम पूरे परिवार के साथ करोगे, तो आपको जो मज़ा आएगा, वो कभी नहीं आएगा, अभी अक्यले करने में नहीं आएगा, मैं देखा हुआ है बहुत सारे घरों में, लोग अक्यले सिस्टम करते हैं, अक्यले सिस्टम करने का कोई मज़ा नहीं है, साथ में कि किताब है milk is a silent killer वो किताब पढ़िए बहुत बढ़िया किताब है इसी किताब से मेरी आँख खूली थी और तभी आपको मालूम बढ़ेगा कि यह दूत कितना यूज करना डेली लाइफ में खराब है एक और अन्य डॉक्टर है डॉक्टर पवन वाद्वान उसकी भी आप व